हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं Alice Blue के हेजिंग टूल्स के बारे में। तो चलिए जानते हैं किस तरीके से आप हेजिंग टूल्स का यूज़ कर सकते हैं Alice Blue में और बेनिफिट ले सकते हैं अपनी फ्यूचर ऑप्शन बाइंग या ऑप्शन सेलिंग की trading में। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, अपना अकाउंट ओपन करना है Alice Blue के साथ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, जिन लोगों ने ओपन नहीं किया है सबसे पहले जाके अपना अकाउंट ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको जाना है एक वेबसाइट पे जिसका नाम है 1lyoptions.com। 1lyoptions.com ये वेबसाइट है, इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पर आपको अपने Alice Blue के ही क्रेडेंशियल से लॉगिन करना है और लॉगिन जैसे ही आप करेंगे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे इस पेज पर। इस पेज पर रीडायरेक्ट होने के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे सबसे पहले इंस्ट्रूमेंट है। यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट, चाहे वो इक्विटी का हो, इंडेक्स का हो या फिर एमसीएक्स का भी क्यों ना हो, निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिर निफ्टी, क्रूड ऑयल या फिर कोई भी स्टॉक हो। आपको जो सेलेक्ट करना है वो सबसे पहले आप सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं मुझे सेलेक्ट करना है बैंक निफ्टी, तो मैंने सेलेक्ट कर दिया बैंक निफ्टी। एक्सपायरी है, आपको देखना है कि कौन सी एक्सपायरी आपको सेलेक्ट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं अभी करंटली वीक की जो एक्सपायरी है सिक्स्थ ऑफ अप्रैल की, उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको देखना है कि आपका ट्रेंड क्या, आपको क्या लगता है इस वीक तक जो एक्सपायरी रहेगी वहाँ तक हमारा जो ट्रेंड रहेगा बैंक निफ्टी का वो बुलिश रहने वाला है, बेयरिश होने वाला है या फिर न्यूट्रल रहेगा। तो उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कीजिए। मुझे लगता है मार्केट बुलिश रहेगा, मैंने बुलिश पर सेलेक्ट किया। जैसे आप बुलिश पर सेलेक्ट करोगे यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख पाओगे मार्जिन बेनिफिट या जो हेज स्ट्रेटजीज हैं वो रिकमेंडेबल सिस्टम की ओर से आपको दिखाई दे। तो जो भी आपके पास हेजिंग की स्ट्रेटजीज होंगी या मार्जिन बेनिफिट लेने वाली स्ट्रेटजीज होंगी वो by default as a recommendation आपको सिस्टम दिखा देगा। यहाँ पर आप देख पाओगे, यहाँ पर आपको तीन by you know recommended strategies, pre build strategies मैं कहूँगा या फिर रिकमेंडेड स्ट्रेटजीज आपको दिखाई दे रही हैं। या पहले इंस्ट्रूमेंट में आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट कितना हो सकता है, मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है और अगर आप इस स्ट्रेटजीज को डिप्लॉय करते हो तो आपको मार्जिन कितना देना है। और इसके अलावा अगर आपको ये स्ट्रेटेजी प्लेस करनी है तो आप डायरेक्टली प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करके इस ऑर्डर को प्लेस भी कर सकते हैं। आपको पे ऑफ ग्राफ देखना है तो इसमें आपको यहाँ पर एक ग्राफ का साइन होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको नीचे ये ग्राफ दिखाई देगा कि ये ग्राफ पे ऑफ ग्राफ किस तरह से काम करता है और बाकी सारे के सारे जितना भी प्रॉफिट एंड लॉस का इंस्ट्रूमेंट और डेटा होगा, इसके अलावा जो ग्रीक्स होंगे उनका जो डेटा होगा वो आप क्लियरली यहाँ पर देख पाएंगे। इसके अलावा ये तो रिकमेंडेड स्ट्रेटजीज थी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो प्री बिल्ड कुछ स्ट्रेटजीज हैं, इनको भी यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर कॉल बाई करनी है, पुट सेल करना है, इसके अलावा बाई कॉल स्प्रेड बनाना है या फिर बुल पुट स्प्रेड बनाना है, कॉल रेशियो बैक स्प्रेड बनाना, ये सारी प्री बिल्ड स्ट्रेटजीज हैं, आप इनको भी यूज़ कर सकते हैं और डायरेक्टली इनका ऑर्डर भी आप प्लेस कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट हैं। इसके अलावा अगर आपको अपनी कोई स्ट्रेटजी बनानी है, आप चाहें तो अपनी भी कोई स्ट्रेटजी बना सकते हैं और उसको यहाँ पर डायरेक्टली सेव भी कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको कोई भी स्ट्रेटजी बनानी है, आप यहाँ पर डायरेक्टली सर्च करो और सर्च करने के बाद जो भी कॉल, पुट या फ्यूचर आपको सेल या बाई करना है, कितनी क्वांटिटी में, वो आपने यहाँ पर बना दी स्ट्रेटजी। और स्ट्रेटजी बनाने के बाद आप चाहो तो डायरेक्टली ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, चाहो तो उसको स्ट्रेटजीज को यहाँ पर सेव भी कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट है कि किस तरीके से आप Alice Blue के थ्रू जो स्ट्रेटजीज हैं उनका बेनिफिट ले सकते हो, मार्जिन बेनिफिट का यूज कर सकते हो। इसके अलावा जब भी आप कोई ऑर्डर प्लेस करोगे तो आपकी जहाँ पर जो भी पोजीशन होगी, यहाँ पर पोजीशन पे आप जाओगे क्लिक। इसके अलावा जैसे आप पोजीशंस पे क्लिक करोगे तो जितनी भी आपकी ओपन पोजीशन होंगी वो सारी की सारी यहाँ पर आपको शो होंगी। अगर आपने हेजिंग बेनिफिट लिया होगा तो आपके हेजिंग जो पोजीशन होंगी वो भी यहाँ पर शो आपको क्लियरली हो पाएंगे। इसके अलावा अगर आपको एनालिसिस करना है ऑप्शन चेन का, तो आप डायरेक्टली ऑप्शन चेन का भी एनालिसिस कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको निफ्टी का करना है, बैंक निफ्टी का करना है, क्रूड ऑयल का करना है, तो आप डायरेक्टली यहाँ पर एनालिसिस भी कर सकते हो। इसमें एक बेनिफिट सबसे अच्छा ये है जो कि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आती है एमसीएक्स में, बिकॉज एमसीएक्स में जब आप एनालिसिस करते हो ऑप्शन चेन का तो वहाँ पर ग्रीक्स आपको नहीं दिखाई देते हैं। बहुत सारी वेबसाइट है जहाँ पर आपको ग्रीक्स शो ही नहीं होते। तो फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर मैं एक कोई भी कमोडिटी को लेके चलूँ, फॉर एग्जांपल मैं क्रूड ऑयल को सेलेक्ट करता हूँ और उसकी एक्सपायरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, मंथली सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को जो एक्सपायरी है, तो यहाँ पर जो चार्ट ओपन होगा ऑप्शन चेन का वो क्रूड ऑयल का होगा, ठीक है, जिसको आप चाहो तो डायरेक्टली यहाँ पर ऑप्शन को बाई और सेल दोनों कर सकते हो, कॉल बाई हो या फिर पुट बाई हो वो भी कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको ओआई भी दिखाई देगा, वॉल्यूम कितना है, एलटीपी कितना है, ये सब कुछ डेटा यहाँ पर आपको शो होगा। साथ ही साथ अगर आपको ग्रीक्स देखने, स्ट्राइक प्राइस पे ग्रीक्स कितना है, डेल्टा की वैल्यू कितनी है, गामा की वैल्यू कितनी है, ठीक है, तो आप डेल्टा, थीटा, वेगा और गामा की वैल्यू भी यहाँ पर डायरेक्टली चेक कर पाएंगे। तो ये सारे बेनिफिट यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको ग्राफ्स देखना है ओपन इंटरेस्ट का ऑप्शंस के रिगार्डिंग, तो आप डायरेक्टली यहाँ पर देख पाओगे। ग्रीक्स का अगर आपको ग्राफ देखना है वो यहाँ पर देख पाओगे, चाहे वो कॉल साइड का हो या फिर पुट साइड का हो। तो ये सारे बेनिफिट ऑप्शन चेन के आपको 1lyoptions.com में मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको जानना है कि आप अगर स्ट्रेडल बनाते हैं, चाहे वो कोई भी स्टॉक हो, कमोडिटी हो या फिर इंडेक्स हो, तो उसमें आपको कितना प्रीमियम देना पड़ेगा, लॉट साइज कितना रहता है, बाकी चीज़ें, ये सब कुछ आपको यहाँ पर प्री कैलकुलेट बता देता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ बैंक निफ्टी या फिर अ, कोई भी स्टॉक ले लो, एशियन पेंट, अगर मुझे इसमें स्ट्रैडल बनाना है, स्ट्रैडल जिन लोगों को नहीं पता है स्ट्रैडल में क्या होता है, स्ट्रैडल जनरली दो टाइप्स के होते हैं, एक लॉन्ग स्ट्रैडल, एक शॉर्ट स्ट्रैडल। तो आपको जो भी बिल्ड करना है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग इसका लॉट साइज कितना है, प्राइस कितना चल रहा है, इसके अलावा स्ट्रैडल प्रीमियम कितना आपको देना पड़ेगा, ठीक है, और मार्जिन कितना रिक्वायर्ड है, वो सब कुछ यहाँ पर आपको बता देता है आईवी के साथ। सो आप आसानी से डिसीजन ले सकते हो कि आपको लॉन्ग स्ट्रैडल बनाना है या फिर शॉर्ट स्ट्रैडल बनाना है, ठीक है। जनरली ऑप्शन सेलिंग में ये बहुत काम आता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, जो भी आपकी ओपन इंटरेस्ट की पोजीशन होगी, अगर आपको ऑप्शन चेन देखनी है क्लियरली, ठीक है, वहां पर आपको ओपन इंटरेस्ट देखना है, आपको देखना है कि वहां पर बिल्डअप क्या हुआ है, ठीक है, लोग ज़्यादा कॉल बाई कर रहे हैं, पुट बाई कर रहे हैं, अपनी जो कॉल उन्होंने सेल करी थी या पुट सेल करी थी उसको बेच रहे हैं, ठीक है, उसको सेल कर रहे हैं, तो वो सारा डेटा यहाँ पर आपको मिल जाता है। जैसे इस केस के अगर मैं बात करूँ तो ये निफ्टी, बैंक निफ्टी, अलग-अलग जितने भी स्टॉक्स हैं, कमोडिटी हैं, करेंसी, उनके चार्ट आप देख पाओगे। फॉर एग्जांपल अगर मैं बैंक निफ्टी की बात करूं तो यहाँ पर प्राइस देख पाओगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस कितना है, कहाँ पर बन सकता है, यहाँ पर अभी मैक्सिमम क्या चल रही है, शॉर्ट कवरिंग चल रही है, कॉल बाइंग चल रही है, पुट बाइंग चल रही है, ये सारा डेटा आप यहाँ पर देख पाओगे। इसके अलावा ओपन इंटरेस्ट में चेंज कितना हुआ है, सब कुछ आप यहाँ पर आसानी से देख पाओगे एक ब्रॉडर व्यू में। तो ये सारे बेनिफिट हैं हेजिंग के और हेजिंग टूल्स के अगर मैं कहूँ Alice Blue में। तो इसके लिए आपको करना सिर्फ इतना ही है, अपना अकाउंट आपको ओपन करना है Alice Blue के साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और उसके बाद आपको अपना लॉगिन करना है अपने Alice Blue क्रेडेंशियल्स के साथ ही 1lyoptions.com में, और ये सारे के सारे बेनिफिट आप बड़ी आसानी के साथ ले पाओगे।